नमस्कार दोस्तों एक बाद फिस्ट स्वागत आपका मुखिष लाल कोचेंग ग्लासेज में देखिए कल हम आप सभी को यह जो आपको एससी का हम चर्चा इस वीडियो की माधं हम से कर रहे हैं देखिए सवाल नमर्ण 31 किया रहा है कि भारत में प्रय नदी से संबंध सबसे उंचा निकास बेसीन कोन सा है तो यह आपको कृष्णा है कि भागी रथी और अलग नंदा का संगम कहां पर होता है तो भागी रथी और अलग नंदा दो नदियों का जो संगम है वो देव परियाग में होता है याद रखिएगा अगला स्वाल है कि सत्पूरा और बिंदे के बीच कौन सी नदी बहती है तो सत्पूरा और बिंदे के बीच में नर्मदा नदी जो है वो बहती है अगला स्वाल कहा रहा है कि केरल की निरोगहाटी में इस्थीत वन किस प्रकार के वन का एक उदाहरन है तो केरल के निरव घाटी में इस्थीत वन जो है वो ओसन कटी बंधिये वर्षा वन के अंतरगत आती है सवाल नमर 36 कहा रहा है कि भारत का कूल कितना भागोलिक छेतर वन भूमी है तो भारत का कूल 23 परसेंट लगभग जो है जो टोटल जो भागोलिक छेतर है वो वन भूमी के अंतरगत आता है 37 कह रहा कि गंगा डेल्टा के मैंग्रोवा वनो को क्या कहा जाता है तो गंगा डेल्डा के मेंग्रोवा वनों को सुन्दर बन के नाम से जाना जाता है याद रखिएगा अगला है ठट यह कि भारत का जीव मंडल रिजर्व नंदा किस राज्ये में इस्तित है तो यह आपको जो है वो उत्रा खंड में इस्तित है याद रखिएगा यानि कि नंदा नदी जो है वो उत्रा खंड में बहती है अगला के रहा है कि कंचन जंगा राष्टिये पार्क कहां परिस्तित है तो कंचन जंगा राष्टिये पार्क आपको शिक्किम में इस्तित है बिश्व का एक मात्र तैरता हुआ राष्टिय उधान कैबूल लगजाओ कहां परिस्तित है तो बिश्व का एक मात्र तैरता हुआ राष्टिय उधान कैबूल लगबाओ जो है वो आपको मनी पूर में इस्तित है जो कि भारत में है 41 कर रहा है कि मद्य भारत का टीका किसका उत्पादक है तो मद्य भारत का टीका उसन कटी बंधिये आजर पतजड़वनों का उत्पादक है अगला स्वाल कर रहा है 42 में क्रिकेट बैट के लिए बिल्लो कहां से प्राप्त किये जाते हैं तो क्रिकेट बैट के लिए बिलो को संकू ब्रिक्षी वन से प्राप्त किये जाते हैं 43 कर रहा है कि राल यानि धूना जो है किसका उत्पादक है तो यह आपको कोनी फेरस जो की संकू धारी प्यन होते हैं उसका जो है उदारन है देखें माइटर यह जो सेशन चल रहा है जोग्राफी का यह आपको जोग्राफी का सेशन चल रहा है और यह आपको जोग्राफी का सेशन है आपको हम पूरा भी जोग्राफी ही करवा रहे हैं इसके बाद हम आपको next करवाएंगे अगला जो हो सकता है history या तो science करवाएंगे आपको तो ये part number two है हमारा वीडियो का अगर चैनल को subscribe नहीं कियोंगे तो subscribe अवस्य कर लिजेगा ताकि आपको अगला वीडियो आपको आसानी से मिल सके अगला कह रहा है कि भारत में निर्यात पेट्रोलियम से समंदीत है अगला स्वाल के रहा है कि भारत की कुल जन संख्या का क्रीशी में न्यूत परतिसत कितना है लगबाग तो ये आपको टोटल लगबाग 50 परतिसत है भारत में तेल की पहली पश्चिकरन साला जो है अस्थापित कहां पर की गई थी तो ये किया लाल नहरू बंदगा कहां परिस्तित है तो जवाहालाल नहरू बंदगा मुंबई में इस्तित है कुलकत्ता और दिल्ली किस के द्वारा जूड़े हुए है तो कलकत्ता और दिल्ली जो है नेशनल हाईवे संख्या 2 के द्वारा जूड़े हुए है एक कावन कह रहा है कि आ अधीक है मापकी जगा सबसे कम तो बिहार में है सबसे अधीक आपको केरल में है भारत में आश्चेनिक समस्या मुख्य रूप से मुख्य रूप से इसके कारक है तो यह प्रभावित छेत्रों में भौम जलका अतिशोसन से समंदित है 54 कहा रहा है कि भारत के दक्षिन में सबसे दूरष्ट अस्तर कौन सा है तो कल भी बताये यह आपका इंद्रा पॉइंट है और आज का आखरी सवाल है भारत का सनक्षित राज ये कौन सा है तो सिक्किम भारत का सनक्षित राज है और इस प्रकार से यह हम लोग LDC का Part No.2 कर ल आपको देने वाले हैं तो मिलेंगे नेक्ट क्लास में तब तक लिए all the best take care वावे thank you